हेलो दोस्तों, तो कैसे हो? आज मैं आपके लिए एक एथेनॉल सेक्टर की स्टॉक लेकर के आया हूँ जो आ, ये कामकाज करती है शुगर का, चीनी वगैरह का, ये एथेनॉल भी बनाएगी। दोस्तों आज इसका हम लोग प्रॉफिट लॉस देखते हैं और ईयरली बेस में इसका प्रॉफिट देखते हैं। तो हर साल इंक्रीज होता हुआ आपको दिखेगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट, और टीटीएम में थोड़ा सा नीचे गया बट क्या है, ठीक है, अपने एक लेवल में 83 करोड़ की प्रॉफिट हुई है मार्च 2022 में। मार्च 2022 में तिरानवे करोड़ की प्रॉफिट हुई है। मार्च 2021 में बासठ बासठ करोड़ की प्रॉफिट हुई है। देख रहे हो हर साल दर साल ये बढ़ता हुआ दिखेगा, बढ़ते हुए क्रम में है। मार्च 2020 में 38 करोड़ की प्रॉफिट हुई है। और नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो इस साल बावन करोड़ की प्रॉफिट हुई है, लेकिन पिछले साल बासठ करोड़ की प्रॉफिट हुई थी। उससे पहले ये छोटे मोटे प्रॉफिट लाती थी और माइनस में भी थी। <clears throat> दोस्तों ये कंपनी डिविडेंड भी पे आउट करती है, पहले नहीं कर रही थी और इस साल और उसके पिछले साल डिविडेंड पे आउट की, इस साल छः परसेंट की और पिछले साल पैंतालीस परसेंट की डिविडेंड पे आउट की है। कंपाउंड सेल देख ले तो दस साल का कुछ नहीं दिखला रहा, लेकिन पाँच साल का दस परसेंट और तीन साल का अठारह परसेंट और टीटीएम का उनतीस परसेंट। कंपाउंड प्रॉफिट देख लिया जाए तो दस साल में कुछ नहीं दिखला रहा, पाँच साल में अंठावन परसेंट और तीन साल में सतहत्तर परसेंट और टीटीएम में एक सौ एक परसेंट। देखो कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ में कितनी इंक्रीज हुई, but stock price C A G R में देख लेते हैं तो दस साल में कुछ नहीं, पाँच साल में कुछ नहीं, लेकिन तीन साल में पाँच परसेंट और एक साल में चौवालीस परसेंट का लॉस दिखला रहा है सी ए जी आर में। यानी ये कंपनी आपको, कंपनी का सेल्स तो वो इंक्रीज हुआ है, compound profit sorry compound profit growth तो इंक्रीज हुआ, बट कंपनी का प्राइस नीचे की तरफ भगा है। जब भी कंपनी का सेल्स इंक्रीज हो और उसे प्रॉफिट होने लगे तो और उसका ग्राफ नीचे भागे स्टॉक का प्राइस, तो इतना समझ लेना उस स्टॉक में सुनामी आने वाली है, वो पक्का कुछ अच्छा करने वाला है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए तो दस साल में कुछ नहीं, पाँच साल में तीन परसेंट और तीन साल में नौ परसेंट, लास्ट ईयर चौबीस परसेंट।
रिटर्न ऑन इक्विटी दिखला रहा है। अच्छा, हम लोग क्वार्टरली की बात कर लें, क्वार्टरली में इसका रिजल्ट कैसा है। तो क्वार्टरली में इसका रिजल्ट देखा जाए तो मार्च दिसंबर 2021 में तैंतालीस दशमलव अड़सठ करोड़ की प्रॉफिट, मार्च 2022 में पैंतीस दशमलव छः करोड़ की प्रॉफिट, जून 2022 में पाँच दशमलव इकतीस करोड़ की प्रॉफिट, सितंबर 2022 में एक करोड़ दशमलव जीरो दो परसेंट की लॉस। ये है ऑपरेटिंग, ये है क्वार्टरली रिजल्ट। नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो दो क्वार्टर में लॉस लगे हैं, माइनस छः छः करोड़ की और माइनस सात करोड़ की। इसका प्रोस और कॉन्स देख लें तो कंपनी हैज़ रेड्यूस्ड डेप्ट, ये अपने कर्ज को कम कर रही है। Company stock is trading at one point one four time its book value, सीधे टाइम ऊपर ट्रेड करे। Company is expected to give good quarter. Company से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कंपनी इस बार अच्छा क्वार्टर रिजल्ट पे देगी। Company है deliver good profit growth of 58.1% CAGR over last five year. Company has been maintain a healthy dividend pay out सत्रह दशमलव दो परसेंट। कंपनी आपको सत्रह परसेंट की डिविडेंड भी पे आउट करती है, ये मेंटेन करके रखती है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं इसका आर ओ सी आर ओ ई। दोस्तों तो इसका मार्केट कैप है तीन सौ सात करोड़ की। इसका करंट प्राइस चल रहा है सोलह रुपये चार पैसे चालीस पैसे। इसने हाई बनाया तैंतीस रुपये का, इसने डबल का हाई बनाया है और इसका लो है पंद्रह रुपये। पी रेशियो है पाँच दशमलव पंचानवे, बुक वैल्यू है चौदह दशमलव तीन और डिविडेंड पे आउट करता है एक दशमलव बाईस परसेंट। लेकिन पिछली बार सत्रह परसेंट का डिविडेंड पे आउट किया है, काफ़ी हेल्थी डिविडेंड है। आर ओ सी है बारह दशमलव सात परसेंट, देख लो पॉजिटिव में आर ओ ई है तेईस दशमलव सात परसेंट, देखो पॉजिटिव है। फेस वैल्यू है दो रुपये। प्रमोटर के पास तैंतीस परसेंट की होल्डिंग है, इसे बहुत कम भी नहीं मान सकते लेकिन ठीक है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है जीरो पॉइंट एट नाइन और एनुअल प्रॉफिट हुआ है इसे इस साल का एनुअल प्रॉफिट हुआ साठ करोड़ का, साठ करोड़ बीस लाख का। रिटर्न ऑन इक्विटी है तेईस दशमलव सात परसेंट। कंपनी के ऊपर दो सौ चालीस करोड़ का कर्ज है और इंडस्ट्रीज पी है पंद्रह, लेकिन इसके पास फ्री कैश फ्लो भी है दो करोड़ सत्ताईस लाख का। इसका I P S दो रुपये पचहत्तर पैसे है।
तो प्रमोटर की होल्डिंग, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे चलते हैं और देखते हैं प्रमोटर के पास, देखो प्रमोटर के पास तैंतीस दशमलव सत्तर परसेंट की होल्डिंग है। पहले कुछ टाइम में इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न इससे कम रहा है, बट अभी ये अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं। सब पैटर्न प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं। देखो पहले बत्तीस दशमलव तैंतालीस था, फिर बत्तीस दशमलव तैंतालीस चला सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक, सॉरी एटी थ्री तिरासी। फिर दिसंबर 2021 में लो हुआ इकतीस दशमलव बानवे, लेकिन फिर मार्च 2022 में वही बढ़ गया सीधे पहले से ज़्यादा तैंतीस दशमलव उनहत्तर। फिर सितंबर 2022 में तैंतीस दशमलव सत्तर हो गया, इंक्रीज हो गया। अब देखो एफ आई आई एस ने भी अपनी हिस्सेदारी, इनके पास है पच्चीस जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट की हिस्सेदारी। और पब्लिक के अंदर देखें तो पब्लिक के अंदर भी काफ़ी अच्छा इंडिविजुअल का पैसा इन्वेस्ट है, लगा हुआ है। और इंडिविजुअल के पैसे, इंडिविजुअल की परसेंटेज को अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो मुझे लग रहा है चालीस पचास परसेंट के लमसम हो जाएंगे। आइए चलते हैं कंपनी के नाम पे। कंपनी क्या है? कंपनी का नाम है Vishwaraj sugar industries limited. Vishwaraj sugar industries limited engage in the product sugar alcoholic spirit by distillery including ethanol, vinegar and generation of power. यानी ये शुगर अल्कोहल स्पिरिट भी बनाते हैं और इसमें इंक्लूडिंग कर रहे हैं, अब नया सेटअप कर रहे हैं कि एथनॉल भी बनाया जाए। तो कंपनी एथनॉल पे कवर कर रही है, जो इसका फ्यूचर में बहुत अच्छा डिमांड है। आइए चलते हैं हम लोग चार्ट पे। उससे पहले अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक वहाँ जाकर के आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो फिर हम लोग चलते हैं चार्ट पैटर्न पर, देखते हैं इसका चार्ट क्या कह रहा है हमसे। दोस्तों ये कंपनी कभी दो सौ बीस उस के रेंज में ट्रेड कर रही थी, लेकिन वहाँ से क्या हुआ, ये पूरा धड़ाम से नीचे गिरी चालीस रुपये के लेवल पे, ठीक है। और वहाँ से फिर आज दस रुपये के लेवल पे है। अब देखो इसने सपोर्ट लिया पंद्रह रुपये का, इससे पहले भी पंद्रह रुपये का सपोर्ट ले चुकी है ये कंपनी। अब इस लेवल में भी बाय करके चल सकते हो। इसका टारगेट रहेगा आपका ये आपको अच्छा Target दे सकता है, इस लेवल का Target दे सकता है, लेकिन समय लगेगा, काफ़ी टाइम लग सकता है। अभी और यहाँ कंसोलिडेट होगा दो चार महीने छः महीने इस लेवल में रेंज में चलता रहे, और उसके बाद अगर इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट करता है तो समझ लेना कि ये अभी और नीचे जाएगा और वहाँ से आप बाहर निकल सकते हो। उसके बाद दोबारा आप री एंट्री कर सकते हो अपने सपोर्ट पॉइंट पे, बट इसका भी सपोर्ट है पंद्रह रुपये का। और यहाँ से आपका पहला Target रहेगा अठारह, सेकेंड Target रहेगा बीस रुपये और थर्ड Target रहेगा आपका उनतीस तीस रुपये, यानी तीस रुपये के लेवल को ये दिखलाएगा ही दिखलाएगा आने वाले टाइम में। और ये स्टॉक हो सकता है कहीं दो सौ चालीस ना दिखलाए, क्योंकि देखो दोस्तों ये, ये स्टॉक एथेनॉल और अल्कोहल बनाती है, तो एथेनॉल का डिमांड देख ही रहे हो कितना हाई है, ग्रीन एनर्जी में इस्तेमाल किया जाएगा, पेट्रोल में एथेनॉल की अब एंट्री होगी। और दारू एल्कोहल स्पिरिट का भी डिमांड उसी अनुसार है, बहुत अच्छा उसका डिमांड है। तो आने वाले टाइम में फ्यूचर में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, आपको दिखा सकता है ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए सही है।